Hello everyone, welcome to Vikramas. Friends, जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने अपना MCQ series चला रखा है, जिसमें कि अब तक हम लोगों ने सात अंक को कवर कर लिया था। आज आठवें अंक की बारी है, जहां पे हम पॉलिटी के क्वेश्चंस के कुछ MCQs को पढ़ेंगे। जैसा कि आपको पता है कि इससे पहले अभी तक हम लोगों ने history के MCQs को देखे थे, उसमें से कुछ एंशिएंट, कुछ मिडिवल या फिर कुछ मॉडर्न history के MCQs हम लोगों ने अब तक देखे थे। अब हम पॉलिटी के MCQs देखेंगे, इसके बाद अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज हम MCQs देखते जाएंगे। Geography, let me change the colour of pen, okay fine, geography, उसके बाद इन्वायरमेंट, उसके बाद इकोनॉमिक्स, उसके बाद current affairs और फिर science एंड टेक। इसके बाद फिर से हम वापस आएंगे और फिर history से स्टार्ट करेंगे और फिर पॉलिटी। इस तरीके से हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे और इस साइकिल में क्या होगा, ये चीज़ें चलती रहेंगी। तो आपके प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन तक आ, विश्वास रखिए कि आपके सारा सिलेबस, इंटायर सिलेबस कवर कर दिया जाएगा MCQs के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें हम लोगों ने उस MCQs को रखा है जो कि एग्जाम यूपीएससी के एग्जामिनेशन के क्या होता है उसके पैटर्न के अकॉर्डिंग ही उसको सेट किया गया है। मतलब यह कि जैसा यूपीएससी में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वैसे ही क्वेश्चंस आप लोगों के सामने रखे गए हैं। और यूपीएससी के जो PYQ है ना, इस PYQs से इंस्पायर्ड है हमारा क्वेश्चन। मतलब ये कि आपको जैसे कि पता होगा, मैं हर लेक्चर में ये बात बोलता हूँ और फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ ये बात कि अगर आपको कट ऑफ ईजिली क्वालिफाई करना है तो आपके लिए एक ही मूल मंत्र होना चाहिए, एक ही गुरु मंत्र होना चाहिए। अगर मैं आपको बोलूँ तो कि टू बी वेरी प्रिसाइज आपको PYQs करना ही होगा एनी हाउ। PYQs करे बिना आपका कोई आ, इसका कोई अल्टरनेटिव नहीं है बाय द वे, बिकॉज आप टेस्ट सीरीज मॉक टेस्ट दो चार कम लगा लो, लेकिन आप PYQs करो, PYQs करो, PYQs करो, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आपके पूरे कंसेप्ट के जो बिल्डिंग है ना, इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसी के साथ साथ मैं एक और बात आपको बताना चाहूँगा PYQs के इंपॉर्टेंस को लेकर कि PYQs क्यों ही इंपॉर्टेंट है। बिकॉज इसमें जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि PYQs में से अगर आप देखोगे ना, अगर आप खुद से एनालिसिस करोगे ना, तो हर साल करीब करीब 18 से 20 क्वेश्चंस जो हैं वो PYQs से पूछे जा रहे हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली 20। अब देखो इस अस्सी अठारह से 20 क्वेश्चन में, मतलब कि आपने अगर इसे अच्छे से कर लिया तो श्योर शॉट आपके कितने मार्क्स आ जाएंगे, 40 मार्क्स तो आपके पैकेट में है अगर मैं ये कहूँ तो 40 मार्क्स। कट ऑफ कहाँ जा रहा है, 85। तो आपको और कितने मार्क्स लाने हैं, 45। 45 मार्क्स लाने हैं, मतलब कि कुल मिला के कितने क्वेश्चंस हो गए, 22 क्वेश्चंस, 22 एंड हाफ और 22 क्वेश्चंस। अब देखिए आपके पास क्वेश्चंस कितने बच गए हैं, 80, आपको करेक्ट कितने करने हैं? 22, मतलब कि 1/4 भी अगर आपने करेक्ट कर लिए ना तो निगेटिव को मैनेज करते हुए भी, जो निगेटिव मार्किंग है 1/3, उसको मैनेज करते हुए भी आप कहाँ तक पहुँच जाएंगे, आप इजीली कट ऑफ को क्वालिफाई कर लेंगे। 100 मार्क्स तो आपका नेट में बन रहा है। और जिस तरीके से यूपीएससी का पैटर्न रहा है ना अभी के टाइम तक, जिस तरीके से उसने अपने आप को इवॉल्व किया, जिस तरीके से वो क्वेश्चंस को पूछ रहे हैं वो लोग, उससे क्या हो रहा है ना कि अभी के टाइम में 85 मार्क्स लाना ही चैलेंज हो गया है। बहुत से लोगों के नहीं आ रहे मार्क्स, आ, बहुत से mains qualified, interviewed qualified, selected, आ, जो कैंडिडेट्स हैं उनके भी प्रीलिम्स, आ, वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे। तो ये कुछ सिनारियो है जो कि मैंने आपको बताया, इंपॉर्टेंस क्यों ये MCQ series आपके लिए ज़रूरी है, इस बात की आप इस ग्रेविटी को समझने की कोशिश कीजिए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। जहां तक अगर मैं पहले क्वेश्चन की बात करूं तो पहला क्वेश्चन आपके सामने यह रखा गया है कि which of the act passed by the British Parliament introduced an open competition system। अब देखिए चार्टर एक्ट्स आया करते थे उन दिनों, मैंने कल के भी लेक्चर में आपको बताया था। देखिए आपको इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच अपनानी होगी और इसी के साथ साथ आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा क्या कि आपको एक सब्जेक्ट को लिंक दूसरे सब्जेक्ट से करना होगा, क्योंकि यूपीएससी का ये डिमांड हो चुका है कि आपको एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट के साथ लिंक तो करना ही होगा किसी भी हाल में। तो देखिए कि आपको open competition system selection requirement of civil servants in India before the independence and a separate legislative wing for the governor general. ऐसा कौन सा एक्ट था जिस एक्ट में क्या किया गया था कि इंडियंस के लिए ओपन कंपटीशन, जिसको क्या यूपीएससी आप बोलते हो और यूपीएससी क्रैक करके आईएएस बनना चाहते हो, उन दिनों इसको बोला जाता था आईसीएस। यहाँ आई का मतलब इंडियन नहीं है, आई का मतलब इंपीरियल है, इंपीरियल सिविल सर्विसेज, लगभग इक्विवेलेंट टू आईएएस, या मैं यूं कहूं कि आईएएस से भी ज़्यादा पावरफुल पोस्ट होती थी ये, क्योंकि इनके पास अभी तो आईएएस के पास किस तरह के पावर्स हैं, नाउ डेज एक IAS officer has, uh, power like administrative, but उन दिनों एडमिनिस्ट्रेटिव के साथ साथ जुडिशियल पावर भी आईएएस ऑफिसर के पास हुआ करते थे। जब मैं, uh, इंडियन पॉलिटी पढ़ाऊंगा तो मैं इसके बारे में और डेप्थ में बताऊंगा गवर्नेंस वाले पार्ट में। खैर, तो क्या चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में था, 1861 के काउंसिल एक्ट में था, 1892 के काउंसिल एक्ट में था, या फिर 1833 के चार्टर एक्ट में था? ऐसा कौन से एक्ट थे जिसमें कि इसका जिक्र किया गया था? तो ऑप्शन ए यानी कि चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में इसका जिक्र किया गया था। It introduced an open competition system, वही बात है जो मैंने अभी आपको बताया कि इसमें क्या किया गया था, ओपन कंपटीशन सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था और इसमें बताया गया था कि इंडियंस क्या कर सकते हैं। अब ओपन कंपटीशन को उनके लिए भी अब, अ, कर दी गई थी, क्योंकि उससे पहले क्या होता था कि उनको बाहर जाना होता था, अभी भी बाहर जाना ही होता था इंडिया में, तो इसके बाद के जो भी चार्टर एक्ट आएंगे, जो भी एक्ट्स आएंगे, उसमें इंडिया में भी अलाउ कर दिया जाएगा एग्जामिनेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि अकॉर्डिंग टू इलेवेंथ शेड्यूल, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो इलेवेंथ शेड्यूल है उसमें of the Indian constitution which of the following functional item were exclusively placed within the purview of panchayat. Panchayat के उसके, अ, कम, अ, उसके कंट्रोल में दिया गया है। पंचायत का एक काम है इलेवेंथ शेड्यूल के अकॉर्डिंग। जैसे कि आपको पता है seventy third and seventy fourth constitutional amendment act में क्या किया गया था, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का राइट दिया गया था। तो इसमें से आपके सामने छह ऑप्शन आपको बताना है कि किस कौन-कौन से ऐसे चीज़ें हैं जो कि इसमें दिए गए थे, इस, इसको, इस, अ, एलिमेंट को उसमें रखा गया था। Small scale industries including food processing industries, fuel and fodder, technical training and vocational education, cattle ponds, prevention of cruelty to animals या फिर cruelty to animals sorry, libraries या फिर vital statistics including registration of births and deaths. इसमें से कौन सा ऐसा काम है जो कि पंचायत को दिया गया है अकॉर्डिंग टू, uh, इलेवेंथ शेड्यूल। तो देखिए यूपीएससी के जो पैटर्न है उसी पे मैंने ऑप्शन को रखा है, ओनली थ्री, ओनली फाइव, ओनली फोर या फिर ऑल सिक्स। इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर होना चाहिए, आगे बढ़ते हैं तो option B is the correct answer, यानी कि वन टू थ्री एंड फाइव। देख लेते हैं ऑप्शन बी की अगर बात करें तो वन टू, अ, एक मिनट, वन टू थ्री एंड फाइव, यानी कि four cattle ponds, prevention of cruelty to animals, इसको नहीं रखा गया है। अगर मैं सिक्स की बात करूं तो vital statistics including registration of births and deaths को इसमें इसका हिस्सा नहीं बनाया गया है। अब चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यही है जो कि मैंने आपको बताया कि इन सारी चीज़ों को रखा गया। इसके अलावा और कौन-कौन सी चीज़ें रखी गई, एग्रीकल्चर इंक्लूडिंग एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन, जो कि एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन है, जो कि इसके एलाइड, अ, चीज़ें हैं उनको भी इसमें रखा गया है, जैसे कि, अ, पोल्ट्री फार्म या फिर, अ, फिशरीज, इन सारी चीज़ों को रखा गया है। लैंड इंप्रूवमेंट, लैंड को इम्प्रूव करना, implementation of land reforms, land reforms को इंप्लीमेंट करना, land consolidation and soil conservation, तो सॉइल इरोजन को भी रोकना, उसको कंजर्व करना भी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बाकी minor irrigation, water management at water shed development. आप अगर इस पर एक बार इसको पढ़ लेंगे ना तो इसके लिए क्या होगा कि आपको बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा जब आप पेपर दे रहे होंगे वहाँ पे ऑप्शन को एलिमिनेट करना। देखिए एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी, पोल्ट्री जैसे कि मैंने आपको बताया, फिशरीज जैसे कि मैंने आपको बताया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर मैं नेक्स्ट, बाकी आप ये देख ले, आप स्क्रीनशॉट ले ले, क्योंकि अगर मैं एक एक एलिमेंट्स का नाम बताऊंगा ना तो it will be very holistic and ये बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा। तो it is humble request to कि आप प्लीज़ इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं थोड़ी देर के लिए स्क्रीन से साइड हो जा रहा हूँ, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो पूछा जा रहा है आपसे कि स्पीकर, प्रोटेम स्पीकर के बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोटेम स्पीकर के बारे में इनमें से जो तीन स्टेटमेंट्स हैं कौन सा करेक्ट है या फिर कौन सा इनकरेक्ट है या फिर सभी करेक्ट हैं क्या, देखते हैं। She is elected by the Lok Sabha from amongst the members of the house. देखिए सी और ही दोनों होना चाहिए, there is some typing mistake, तो मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ ही और सी बोथ होगा, होना चाहिए इसका। तो चलिए पहले मैं यहाँ पे सुधार दे रहा हूँ, ही, ही द स्पीकर ही है, चलो ठीक है, यहाँ पे तो किसी प्रोनाउन की जरूरत ही नहीं है। तो अब हम बात करते हैं। अब देखिए इसमें बोला गया है आपको कि ही और she is elected by the Lok Sabha from amongst the member of the house, मतलब कि जो प्रोटेम स्पीकर होते हैं उनको चुना जाता है लोकसभा से ही, जो कि उनमें से ही किसी एक सदस्य को। अब देखिए प्रोटेम स्पीकर कब चुना जाता है, किस परिस्थितियों में प्रोटेम स्पीकर को चुना जाता है, उसके बारे में थोड़ी देर बात कर लेते हैं। शॉर्ट में मैं आपको समझाता हूँ, जब मैं पॉलिटी की क्लास लूंगा तो वहाँ पे और डिटेल्स में आपको समझाऊंगा। तो अगर मैं प्रोटेम स्पीकर की बात करूं तो प्रोटेम स्पीकर वो होता है जब नई लोकसभा, नई लोकसभा गठित होती है, जैसे कि आने वाले जब, आने वाले जो साल है उसमें 2024 में लोकसभा का चुनाव होना है। अब लगभग नए सदस्य चुने जाएंगे, कुछ पुराने सदस्य भी चुन कर आएंगे, लेकिन जो इसके स्पीकर हैं ओम बिरला साहब, इनका जो कार्यकाल है ये खत्म हो जाएगा। अगर ये फिर से चुन के आते हैं तो फिर से इनको इलेक्शन, मतलब कि जो अन, उनके जो इंटरनल इलेक्शंस होते हैं उनमें पार्टिसिपेट करना होगा उनको। तो स्पीकर का जो पोस्ट है फिर से आना होगा। लेकिन जब नई लोकसभा और पुरानी लोकसभा, नई लोकसभा पुरानी लोकसभा कहने का मतलब बिल्डिंग नहीं है, मेरा कहने का मतलब है कि नई लोकसभा और पुरानी लोकसभा जो कि के बीच का जो ट्रांजिशन का टाइम होता है उसमें क्या किया जाता है कि किसी एक मेंबर को सेलेक्ट कर लिया जाता है कि आप जब तक कि नए स्पीकर चुनकर नहीं आ जाए तब तक आपको इसका कार्यभार संभालना है एज ए स्पीकर। वो एज ए स्पीकर, अ, काम करते हैं। तो आ, वो उस वक्त तक जब तक कि नए स्पीकर चुनकर नहीं आ जाते हैं तब तक प्रोटेम स्पीकर स्पीकर के सारी भूमिका का निर्वहन करते हैं। तो पूछा जा रहा है कि क्या लोकसभा में से ही किसी सदस्यों में से प्रोटेम स्पीकर को चुना जाता है, या फिर he or she is the responsible for chairing the meetings of the Lok Sabha until the new elected speaker becomes the acquainted with the parliamentary procedure. जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब तक वो चुन न लिए जाए तब तक क्या वो उस पद पे बने रहते हैं। The speaker pro tem, uh, has all the powers of the speaker. ये देखिए ऑल द पावर्स, सारे पावर्स उनमें इन्वेस्टेड होते हैं जो कि स्पीकर के पास होता है, सारे के सारे पावर्स प्रोटेम स्पीकर के पास भी होते हैं। क्या यह करेक्ट स्टेटमेंट है? चलिए देखते हैं इसके करेक्ट स्टेटमेंट के बारे में। ऑप्शन ए यानी कि only one statement is correct. अब देखते हैं कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Only statement 3 is correct, यानी कि बाकी के जो दो स्टेटमेंट्स वो इनकरेक्ट हैं। मतलब यह कि, अ, स्पीकर के पास सारे पावर्स जो होते हैं इन्वेस्टेड होते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे इस क्वेश्चन का, क्योंकि अगर मैं एक एक लाइन पढ़ता जाऊंगा तो ये बहुत ही ज़्यादा, अ, वास्ट हो जाएगा। Therefore the president appoints a member of the Lok Sabha as speaker pro tem. Usually the senior most member is selected for this. तो उनका कोई इलेक्शन नहीं होता है, प्रेसिडेंट साहब खुद उनका चयन करते हैं कि आप इस प्रोटेम स्पीकर रहेंगे। इस बारे में जनरली जो सीनियर मेंबर होता है ना उसको ही प्रोटेम स्पीकर के तौर पे, अ, चुन लिया जाता है।
चलिए अब हम बात करते हैं राज्यसभा के बारे में थोड़ी बहुत। Which of the following parliamentary committees does not witness any participation from Rajya Sabha. अब देखिए बहुत सारी कमिटीज होती है पार्लियामेंट के अंदर में, उसमें से कुछ ऐसी कमिटीज होती है जिसमें कि लोकसभा के सदस्य भी होते हैं और राज्यसभा के सदस्य भी शामिल होते हैं किसी डिसीजन मेकिंग तक पहुँचने की। जैसे कि आप अभी सुना होगा अडानी हिंडनबर्ग मुद्दे पे जेपीसी की बात हो रही थी, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी, तो उसमें भी राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य होते हैं, बहुमत तो उसी की होती है जिसकी सरकार होती है, जिसकी सरकार चल रही होती है। लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि वैसे कौन सी पार्लियामेंट्री कमेटी है जिसमें कि राज्यसभा के सदस्य पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी, जिसको कि हम पीएसी के नाम से जानते हैं, committee on empowerment of women, या फिर committee of privilege, privilege committee, या फिर एस्टिमेट कमेटी, प्रकलन समिति भी जिसको कि हम बोलते हैं हिंदी में। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। ऑप्शन डी, जो कमिटी एस्टिमेट कमेटी है उसमें क्या होता है कि राज्यसभा का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के सदस्य शामिल होते हैं। चलिए आइए पढ़ते हैं इसके बारे में। तो एस्टिमेट कमेटी जो होता है, the Rajya Sabha has no representation in the committee, these members are elected by Lok Sabha every year from amongst its own members. तो हर साल उसमें कुछ लोगों को चुना जाता है और सिर्फ और सिर्फ कहाँ से चुनते हैं, लोकसभा से। According to the principles of proportional representation by means of a single transferable vote. तो उसी तरीके से इनका भी चयन होता है जिस तरीके से राज्यसभा के सदस्यों का चयन किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप याद रखेंगे कि एस्टिमेट कमेटी के अंदर एक भी राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं governor is appointed by the central government to oversee the functioning of state government. देखिए गवर्नर का जो अपॉइंटमेंट होता है किसके द्वारा होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा होता है। क्यों होता है भाई? ये होता है कि ताकि स्टेट गवर्नमेंट के फंक्शन पे नजर रख सके। Which of the following is not a such a function, उसमें से कौन सा ऐसा फंक्शन है जो कि गवर्नर का फंक्शन नहीं है, गवर्नर का इसमें कोई भूमिका नहीं होती, गवर्नर का कोई इसमें काम नहीं होता। Ensuring that, ensuring that the state government works within the constitutional provisions, उसमें इंश्योर करना होता है उनको कि स्टेट गवर्नमेंट जो काम कर रही है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग काम कर रही है, ये गवर्नर साहब की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। इंश्योर क्या करना होता है कि जो भी लॉज बन रहे हैं ना स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा, वो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंदर में ही बन रहा है फिर नहीं बन रहा है। और क्या इंश्योर करना होता है, state government do not disregard constitutional directions given by the central government. केंद्र सरकार द्वारा दिए गए सारे गाइडलाइंस का उल्लंघन न करे, ये इस बात का ख्याल रखते हैं गवर्नर साहब। वहीं बात करूं कि क्या डी नन ऑफ द अबव, ऊपर दिए गए कोई भी फंक्शन नहीं होते हैं गवर्नर साहब के, तो option D is the correct answer, यानी कि if the state government does not work within the constitutional framework और if the state government disregard central direction, the governor can recommend the center of the imposition of the present rule in the state. देखिए कि मतलब यह कि इन सभी कामों को क्या करना होता है, गवर्नर को का काम होता है। अगर किसी भी तरह के कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो नहीं किया जाता था तो क्या किया जाता है, गवर्नर के पास पावर होता है कि वो क्या कर सकता है कि प्रेसिडेंट को रिकमेंड कर सकता है कि आप यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल इंपोज कर सकते हैं। Governor also reserve the state bills for the president which seem to ultra vires the, uh, seems to be the breach of the centre's law. अगर सेंट्रल लॉ का भी ब्रीच हो रहा है तो उस पर भी ध्यान रखना होता है किसको, गवर्नर को। अब देखिए आपको कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में। द बेसिक स्ट्रक्चर, सॉरी यहाँ पे कुछ, uh, मिसिंग हो गया है, फर्स्ट यहाँ पे होगा, सेकंड यहाँ पे होगा और थर्ड यहाँ पे होगा। The basic structure of the constitution has been defined under article 368। Article 368 के अंदर में बेसिक स्ट्रक्चर को डिफाइन किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। वहीं मैं बात करूँ principle of the, uh, reasonableness welfare state are one of the elements of the basic structure. तो जो, uh, principle of, uh, welfare state, uh, basic structure का एक क्या है, पार्ट है। उसी के साथ अगर मैं आपसे बात करूँ कि national emergency can be impose by the president when the security of India is threatened by war and external aggression only. तो जब, अ, प्रेसिडेंट साहब इम्पोज कर सकते हैं क्या नेशनल इमरजेंसी, कब, ओनली पे आप ध्यान देंगे जब एक्सटर्नल अग्रेशन देखने को मिले या फिर, अ, युद्ध जैसी परिस्थितियाँ देखने को मिले। तो option A is the correct answer, यानी कि सिर्फ और सिर्फ दूसरा नंबर जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। आर्टिकल 368 का संबंध बेसिक स्ट्रक्चर से बिल्कुल नहीं है। चलिए इसके एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए, जिसका एक्सप्लेनेशन थोड़ा शॉर्ट में रहेगा। मैंने कोशिश की है कि इस बार ज़्यादातर एक्सप्लेनेशन को शॉर्ट में ही रखूं, क्योंकि, अ, ये MCQ series का पर्पस यही है कि आप कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा MCQs को देख सके, ज़्यादा से ज़्यादा MCQs को सॉल्व कर सके। आने वाले समय में मैं कुछ टेक्निक्स भी सिखाऊंगा, कुछ ट्रिक्स भी सिखाऊंगा कि जिस तरीके से आप इजीली एलिमिनेशन के मेथड से, अब देखिए ऐसा तो कहाँ ही जा रहा है कि एलिमिनेशन को यूपीएससी ने क्या कर दिया है, एलिमिनेट कर दिया है। तो मैं अभी ज़्यादा उस पर नहीं जा रहा हूँ, लेकिन हाँ अभी भी कुछ स्कोप है अराउंड, uh, 20% से 25%, मतलब 20 से 25 क्वेश्चंस ऐसे हैं कि अभी भी स्टिल एलिमिनेशन से, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि एलिमिनेशन के, अ, दम पे आप सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर दोगे, आई एम जस्ट आस्किंग कि एलिमिनेशन के, अ, दम पे आप एटलीस्ट 50% आंसर तक पहुंच सकते हैं। दो ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन होगा जहां आप अपने नॉलेज का इस्तेमाल करेंगे। चलिए, basic structure of the constitution is not define the constitution. Constitution में कहीं भी नहीं बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में जिक्र किया गया है। केशवानंद भारती केस में इसका जिक्र किया, इसके बाद से बेसिक स्ट्रक्चर का जो डॉक्ट्रिन है वो निकलकर सामने आता है। फिर बाद में अलग-अलग जुडिशियल इंटरप्रिटेशन के बाद और भी अलग-अलग चीज़ें देखने को मिलती है। तो आर्टिकल 131 के बारे में बोला जा रहा है आपसे कि of the Indian constitution deals with, आखिर 131 आर्टिकल किस चीज़ से डील करता है भारत का संविधान में, कौन सा ऐसी चीज़ें हैं जिसके साथ डील करता है आर्टिकल 131।
Power of the president to seek an opinion from the apex court. Apex court का क्या मतलब हुआ? सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय। State can move directly to the Supreme Court in matters of dispute with centre. तो स्टेट क्या कर सकता है? डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट की तरफ मूव कर सकता है जब डिस्प्यूट हो जाए सेंटर के साथ 131 के तहत। देखिए एक अपीलेट जुरिडिक्शन होता है सुप्रीम कोर्ट का, appeals from high courts in the certain cases. अब इस जुरिडिक्शन के बारे में आपको ज़्यादा नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये आ, सही आ, समय नहीं है, क्योंकि इसके लिए बहुत ही कम से कम 20 से 25 मिनट की वीडियो लगेगी, तो मैं उस पर बना दूंगा। अगर आप लोगों को चाहिए होगा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Special leave to appeal by the Supreme Court, तो क्या सुप्रीम कोर्ट को स्पेशल लीव अपील करने के लिए भी क्या इसके लिए 131 का मेंशन किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में? ऑप्शन बी, तो state can move directly to the Supreme Court in matter of dispute with the centre. अगर स्टेट और सेंटर के बीच, जैसे कि मैं हमेशा बताता हूँ अपने पॉलिटी के क्लास में कि सेंटर और स्टेट के बीच क्या होता है, लव हेट रिलेशन होता है। कभी इनके इनसे प्यार भी होता है, कभी इनके साथ तकरार भी होता है। हेट का लिटरल मीनिंग मैं नहीं पकड़ूंगा कि नफरत नहीं होता, तकरार होता है, मतलब एक दूसरे को आंखें दिखाते हैं ये लोग। तो ऐसे में क्या होगा कि आपको डायरेक्ट कहाँ जा सकता है स्टेट, अगर सेंटर के साथ कोई डिस्प्यूट हो रहा है स्टेट का, तो स्टेट कहाँ जा सकता है, सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। जैसा कि मैंने बताया कि डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट पहुंच सकते हैं, एपेक्स कोर्ट का मतलब वही होता है सुप्रीम कोर्ट। अब देखिए पूछा जा रहा है आपसे कि पार्लियामेंट्री कमिटीज के बारे में। देखिए कमिटीज काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है आजकल, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन क्या है कि which of this are some of the general characteristics of parliamentary committee, इसमें से कौन सा ऐसा है जो कि जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स है पार्लियामेंट्री कमिटी की। आपके सामने आ, तीन अलग अलग स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। चलिए अब मैं आपके सामने एक एक करके स्टेटमेंट पढ़ना स्टार्ट करता हूं कि all members should be elected by the house. Parliamentary committee में सारे के सारे जो मेंबर्स होते हैं हाउस के होते हैं। हाउस का मतलब आ, दो, आ, संसद के दोनों सदनों से। It presents its report to the speaker of the chair और the chairman of the house. मतलब कि या तो लोकसभा की बात करें तो स्पीकर के सामने, अगर राज्यसभा की बात करें तो चेयरमैन के सामने अपने रिपोर्ट्स को पब्लिश करते हैं, प्रेजेंट करते हैं। It must have the status of a consultative committee with any ministry at the centre. तो क्या होना चाहिए इसका correct answer? Only one, two, all three या फिर नन, इनमें से कोई भी नहीं। चलते हैं राइट आंसर की तरफ। Option A is the right answer, मतलब कि ओनली वन, सिर्फ एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है। देखते हैं कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। अब parliamentary committee means committee that is appointed और इलेक्टेड बाय द हाउस और नॉमिनेटेड बाय द स्पीकर और चेयरमैन, उनके द्वारा किया जाता है। Works under the direction of the speaker और चेयरमैन। चेयरमैन और स्पीकर के डायरेक्शन पे क्या करता है, ये काम करता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि पावर्स ऑफ लोकसभा, लोकसभा के शक्तियों के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। किसका?
Consider the following statement regarding the powers of the Lok Sabha speaker. Lok Sabha के स्पीकर के पावर्स के बारे में आपसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। देखिए pro tem speaker, committees, power, centre state relation, इससे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं as a student, as an aspirants, हम क्या करते हैं सिर्फ और सिर्फ फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी, सिटीजनशिप, ये सारे क्वेश्चंस पढ़ते हैं, हिस्टोरिकल अंडरपिनिंग्स, और हम लास्ट तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। नीति आयोग, सीवीसी, सीबीआई, इवन यूपीएससी, ज़्यादातर लोगों को ये भी नहीं पता होगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में यूपीएससी को मेंशन किया गया है। देखिए यहाँ पे तीन अलग-अलग स्टेटमेंट दिए गए हैं कि speaker progress and ongoing session of the Lok Sabha, speaker approves all the bills before it is sent to the presidential assent. क्या स्पीकर सारे, अ, बिल को अप्रूव करते हैं तभी प्रेसिडेंट के पास पहुंचता है। Speaker head the appointments committee of the cabinet and appointments committee of the Lok Sabha, इसको हेड करते हैं कौन? स्पीकर साहब। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। चलिए देखते हैं डी, यानी कि, आ, इनमें से कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, सारे स्टेटमेंट इनकरेक्ट हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओह सॉरी, तो अब इतने ही क्वेश्चंस रह गए हमारे पास, थे दस क्वेश्चन जिसको क्या अभी हमने सॉल्व किया। आज पॉलिटी के लेक्चर में हम लोगों ने पॉलिटी के MCQs को सॉल्व की और उसका बहुत ही इन डेप्थ एनालिसिस किया। अब अगले लेक्चर में मिलेंगे जहाँ पे कोई और सब्जेक्ट होगा, देखते हैं कि आगे हम किस सब्जेक्ट की चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए फिलहाल इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you very much.